नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूं कि कैसे आप Income Tax का रिफंड पाएंगे, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं अब जो है Assessment Year 24-25 के बाद से ITR में बदलाव कर दिया गया है। बैंक अकाउंट का ऑप्शन जो सेलेक्ट करते थे itrfiling करते वक्त वो हटा दिया गया है। अब आप जब भी Assessment Year 24-25 की ITR को फाइल करेंगे तो जहाँ पे आप बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करते थे कि भाई इस अकाउंट में रिफंड लेना है, वो ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। केवल प्री वैलिडेट बैंक अकाउंट में ही रिफंड आएगा जो पोर्टल पे होंगे। चलिए डिटेल में समझेंगे क्या है ये। इससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, अगर आपका भी Income Tax का रिफंड बनता है, आपका भी अगर टीडीएस कटा है और उसकी वजह से आपका रिफंड बन रहा है, या टीसीएस कटा है आपका रिफंड बना है बन रहा है, या किसी और अदर कारण की वजह से आपका रिफंड बन रहा है, तो पहले क्या होता था, 24-25 Assessment Year से पहले आप जब ITR file करते थे तो वहाँ बैंक अकाउंट सेलेक्ट करते थे और जो वैलिड बैंक अकाउंट होता था उसमें आपको रिफंड मिल जाता था। लेकिन ये प्रोसेस चेंज कर दिया गया है। Assessment Year 24-25 से अब आपको ITR के अंदर बैंक जो होता है सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं दिखेगा। अब जो पोर्टल पे केवल प्री वैलिडेट अकाउंट होंगे, Income Tax पोर्टल पे केवल उसी अकाउंट में रिफंड रिसीव होगा। ठीक है, कौन कौन से अकाउंट में मिल सकता है रिफंड आपको? सेविंग अकाउंट पे, करंट अकाउंट पे, कैश क्रेडिट अकाउंट पे रिफंड मिल सकता है, ओवर ड्राफ्ट अकाउंट में मिल सकता है, नॉन रेजिडेंट ऑर्डिनरी अकाउंट में रिफंड मिल सकता है आपको। अगर आपका रिफंड फेल हो जाए तो आपको उसको रिवैलिडेट करना है, उसका वैलिडेशन स्टेटस चेक करना है। ठीक है, तो सबसे पहले ITR file करने से पहले आप पोर्टल पे ये चेक कर लेना है कि आपने जो बैंक अकाउंट दिया है, जैसे देख सकते हैं ये रहा बैंक अकाउंट, क्या वो बैंक अकाउंट वैलिडेट है, क्या वो बैंक अकाउंट उसमें रिफंड आपको रिसीव हो जाएगा। अगर वैलिडेट नहीं है तो उसको वैलिडेट कर लेना, फिर उसके बाद ही ITR file करना, नहीं तो रिफंड आने में डिले हो सकता है या हो सकता है आपका रिफंड ना मिले आपको। उसके बाद दूसरी बात आपको ये ध्यान रखना है कि बैंक अकाउंट में जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसके अंदर आपका पैन कार्ड लिंक हो। अगर फेल होता है आपका रिफंड आने में तो कई तरीके से हो सकता है। हो सकता है कि पैन अकाउंट आपके बैंक में लिंक ना हो, नेम का मिसमैच हो, बैंक अकाउंट नंबर मिसमैच हो, या अकाउंट नंबर एग्जिस्ट ना करता हो, इनवैलिड आईएफएससी कोड उसकी वजह से भी हो सकता है, या बैंक क्लोज हो गया है, डोरमेंट हो गया है, ठीक है, उसकी वजह से भी आपका रिफंड फेल हो सकता है। तो दोनों ही पर्सन का bank account, account holder first और अकाउंट होल्डर सेकंड, दोनों ही पर्सन का पैन नंबर लिंक हो। प्री वैलिडेट बैंक अकाउंट को ही आपको नॉमिनेट करना है Income Tax refund के लिए। ठीक है, जैसे कि देख सकते हैं, ये देखिए, ये है बैंक अकाउंट, यहाँ पे जो प्री वैलिडेट बैंक होगा उसी अकाउंट में रिफंड मिलेगा। यहाँ से आप रीवैलिडेट पे जा सकते हैं, रीवैलिडेट पे जाके डिटेल ज़रा चेक कर लेंगे ओके है कि नहीं। Nominated this bank for refund, इसको यस कर देना है, फिर वैलिडेट करना है।
फिर जैसे आप इसे वैलिडेट करेंगे तो ओटीपी आएगा, वो ओटीपी कहीं भी आ सकता है, फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी पे, वो हम यहाँ पे लिखेंगे। चलिए लिख लेते हैं। हमने लिख लिया ओटीपी, अभी वैलिडेट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। वैलिडेशन प्रोसेस में है, थोड़ा सा टाइम लेगा ये वैलिडेट होने में, वेट करते हैं। तो जब भी आप आईटीआर फाइल करें इन बातों का ध्यान रखें। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।